Welcome to Impulse Technology, मैं हूँ आपका टीचर दुर्गेसर आप देखने हैं Impulse Technology by दुर्गेसर देखें तो लास्ट क्लास में मैंने CCC का जो लेक्चर बनाया है याँ CCC का जो लेक्चर डाला है उसमें हमने देखा है कि CCC का फॉर्म कैसे भरेंगे यानि हमने बताया था CCC का फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करना है तो मैंने बताया था कि student.knowledge.gov.in में आपको जाना है और यहाँ पे आपको apply online करना है तो यह फॉर्म जो भरना मैंने बताया था इस फॉर्म में भरते समय कई लोग की यह problems आ रही है कि सर फॉर्म तो हम भर ले रहे हैं यहाँ पे आप agreement एक sign करेंगे यानि click करेंगे agreement agreed के लिए और यहाँ पे आप apply कर देंगे agree पे proceed कर देंगे तो फॉर्म तो सर हम भर लेंगे सारा data हम डाल लेंगे लेकिन सर जो image है उस image की size हम छोटी कैसे करें यानि जो यहाँ पे image upload करना है अगर image आप upload करते हैं और वो size आप की बड़ी है तो हम उस image को upload कैसे करेंगे तो जैसे ही वो upload करना है एक message आ रहा है only jpg image is allowed यानि पहले तो problem यह है कि image जो है वो jpg होनी चाहिए दूसरी उसकी extension जो है extension यानि jpg होनी चाहिए और यहाँ पे जो image हमारे सामने desktop पे रखी हुई है वो jpg नहीं है आप type में देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे हाँ jpg ही है लेकिन इसकी size जो है वो बहुत ही जादे है यहाँ पे आप size देखेंगे इस image की तो यहाँ पे आपको size मिलेगा कि यह image जो है वो आपकी size 36 kb around है जो की आप नीची अगर आएंगे और form भरने में देखेंगे तो यहाँ पे जो size है वो 10 kb to 20 kb की चाहिए तो हमें 10 kb to 20 kb यानि बड़ी image की size हम छोटी कैसे करेंगे हम यह जानेंगे ना कि यह problem सिर्फ nylit में form भरने वालों की है यह problem बहुत बड़ी है कि कैसे हम किसी image की size छोटी करें और इसके लिए बकायदा कईज लोगों के मैंने advice देखें हैं जिसमें यह भी बताया गया कि आप Photoshop install कर लें या फिर और भी बड़े software install कर लें जिससे आप image की size आप change कर सकते हैं image को छोटा कर सकते हैं लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है आप अगर Microsoft के user है तो आपको कुछ भी करने की जोड़नी है सारे software आपके computer में installed हैं पहले से ही सिर्फ आपको Microsoft Office जो है वह install करना होगा और वह आपके system में तो I think जितने भी system user के हैं जितने भी आप भी अगर use करते तो आपके computer में Microsoft Office होगा ही होगा तो आपको गया करना है image को छोटा करने के लिए या size change करने के लिए उसका type change करने के लिए सबसे पहले image का type change करने के लिए हमें कुछ नहीं करना है आपको कोई software नहीं download करना है आपको उसे open करना है MS Paint में यानि जैसे ही आप उसके उपर right click करके आप open with में जाएंगे और paint में जाएंगे तो वो image आपकी Microsoft Paint में खुल जाएगी तो मेरे पास यह impulse की एक image है जो की खुली हुई है मैं इस image का जो है वो size change करूँगा तो इसका पहले type change करें यानि JPEG format में करना है आपको या किसी other format में करना तो सबसे पहले आप उसे save as करेंगे और आपको जिस format में ले जाना है यहाँ पे लिखा है अगर PNG ले जाना तो PNG में JPEG, BMP, GIF other formats यानि जिस format में save करना है तो आप उसे save कर सकते हैं मैं इसे JPEG format में desktop पे जहाँ पे है मैं वहीं पे इसे save कर देता हूँ तो यह मेरी image जो है वहाँ पे replace करने के लिए कह रहा है तो यह मेरी image जो है वो desktop पे save हो चुकी है किस format में तो JPEG format में दूसरा option पहला option तो यह हो गया कि हम image का type कैसे change करेंगे अब हम image की size को कम कैसे करेंगे यानि सबसे बड़ी problem है तो image की size कम करने के लिए आप फिर से चलिए Microsoft Paint में यानि हम paint में आगए हैं में इस paint में यहाँ पे आपको size जो है resize का option मिलता है resize के option में आप इसकी size जो है कम कर सकते हैं मैं दिखाता हूं size इसकी क्या है तो यह जो image नीचे है impulse copy के नाम से इसकी properties में चलते हैं और इसकी size जो है वो 69 के भी around है यानि 69.2 के भी इसकी size है हम क्या करते हैं इसको हम ले चलते हैं हमें spent में और पहला तरीका paint में ले जाके इसकी size जो है horizontal यहां पर percentage यानि 50% horizontal छोटी हो जाए और vertical भी 50% छोड़ देते हैं ओगे करते हैं तो यह हमारी side छोटी हो चुकी है इसको आप safe पे click करेंगे आपकी file छोटी हो चुकी और यहां पर आपको डेक्स टॉप पे मिलेगा कि आपकी file जो है यहां पर देखेंगे तो properties में 40 KB की size हो चुकी है तो आप यहां से Microsoft paint से यानि हमें paint से ही अपने image की size छोटी कर सकते हैं यह भी नहीं अगर आप image को crop करना चाहें तो वहां से आप जाके image को crop भी कर सकते हैं तो मैं paint में फिर से image को open करता हूं और मुझे कुछ ही section चाहिए यानि कि यह मुझे इनका impulse के जो honor है इनका ही मुझे section इतना ही मुझे select करना है तो यहां पर हम आएंगे और इनका जो image है मैं इसे crop करूंगा और crop पर click कर दूंगा तो आपको मिलेगा कि यह जो है वो image आपकी crop हो चुकी है और आप इसे save करेंगे तो यह आपको desktop पे image मिल जाएगी जो की cropped है और हमें से open करता हूं यानि यहाँ पे आप इसे open करेंगे double clicker की से जब open करेंगे तो यहाँ पे आपको image मिल जाएगी आप properties में जाएगे तो आपको properties दिखाई देगी तो यह जो एक image है वो 4kbk around की हो गई है यानि image बहुती चोटी हो गई है अब आप इसे आसानी से upload कर सकते हैं यह तो हो गया पहला तरीका दूसरा तरीका क्या है image upload image को छोटा करने का side छोटी करने की आपको right click करना है और open with microsoft picture manager में जाना है अब हम picture manager में आ गए हैं और यहाँ से हम यह जो image है यहाँ से हम image इस chair की image को हम निकाल लेंगे निकालने के लिए क्लिका करेंगे तो आप view में जाएंगे और task panel पे जाएंगे यहाँ से आप edit option पे क्लिक करेंगे और आप crop पे क्लिक कर देंगे crop पे क्लिक करेंगे तो एक area आप इसमें से crop कर सकते हैं जिसको आपको photo में लगाना है यह area मुझे इतना ही area लगाना है photo में मैंने okay पे क्लिक कर दिया यह मेरा image है वो crop हो चुका है अब मैं इस image को resize करूँगा आपको क्या करना है तो simple अगर नहीं समझ मैं आता तो 200 और 200 का size आप दे देंगे यानि 200-200 pixel की size आप दे देंगे ओके करेंगे तो आपके image की size है वो 200-200 की बन चुकी है और आप इसे जब बन करेंगे तो मैं जो ये image किया हूँ इसकी size आप देखेंगे जो कि 70 around के भी था ये 4 के भी का हो चुका है तो इन दो तरीके से आप image की size छोटी कर सकते हैं और आप image को आसानी से upload कर सकते हैं आप image को कहीं भी form में भर सकते हैं उसे लगा सकते हैं चाहिए वह image हो चाहिए वह आपका थंब हो चाहिए वह signature हो easily आप Microsoft Paint या Microsoft Picture Manager के थ्रूप आप अपने image को crop कर सकते हैं resize कर सकते हैं इसके लिए आपको कोई दूसरा software डालने की जोड़ित नहीं है आप हमारे साथ बने रहे हैं हम आपको next lecture में बताएंगे कि हम आगे और क्या process करने वाले हैं thanks for watching